दोस्तों, जानते हैं इलेक्ट्रिक वायरिंग के लिए हमें दीवार की कटिंग किस तरह से करनी है। यहाँ पर हमने 6 जी आई मॉडलर बॉक्स का साइज़ बनाया है। आप भी अपनी ज़रूरत के हिसाब से साइज़ बना सकते हैं और अपनी ज़रूरत के हिसाब से जी आई modular box fit कर सकते हैं। दोस्तों, जितने भी हम रूमों के अंदर, किचन के अंदर बोर्ड लगाएंगे, पावर पॉइंट लगाएंगे, उनकी वायरें यहाँ पर उतार के लेकर आनी है हमें और यहाँ पर हम उनके एमसीबी फिट करेंगे। दोस्तों, MCB box इसलिए लगाते हैं कि room, kitchen, AC, fridge, washing machine के जो हम पावर पॉइंट देते हैं उसमें अगर कोई शॉर्ट सर्किट हो जाए या वायरिंग में ब्लास्ट हो जाए या कोई दिक्कत या आग लग जाए तो यहाँ से उस रूम के उस बॉक्स की एमसीबी एकदम ट्रिप मार जाएगी और एक बड़ा नुकसान होने से बच जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर हमने एक 12 मॉडुलर बॉक्स फिट किया है। यहाँ पर हमने 5 इंच के मॉडुलर बॉक्स फिट किए हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। आप भी जहाँ पर जितनी ज़रूरत है उसके हिसाब से बॉक्स फिट कर सकते हैं और पॉइंट बना सकते हैं जितनी ज़रूरत है उसके हिसाब से। दोस्तों, MCB box जब भी हम दीवार में कटिंग करने के बाद फिट करें तो हमें इस बात की पूरी जानकारी होनी चाहिए कि जब हम MCB box को दीवार के अंदर बिठाएं तो हमें पूरा MCB box दीवार के अंदर नहीं बिठाना है, हमें तकरीबन आधी इंची ऊपर रखना है। MCB box दीवार में हमें इस आइडिया से बिठाना है कि जब दीवार में प्लास्टर हो तो MCB box प्लास्टर के लेवल्स में ही आना चाहिए। दोस्तों, ये जो हमने 12 मॉडुलर बॉक्स दीवार में बिठाला है, लगाया है और जो हमने बॉक्स लगाए हैं वो हमें इस आइडिया से दीवार में बिठाने हैं कि प्लास्टर के बाद ये पूरे प्लास्टर के अंदर ही रहने चाहिए कि जब हम इसके ऊपर मॉडुलर शीटें फिट करें तो कहीं मॉडुलर शीटें ऊपर नहीं रहना चाहिए।